तो भाई, Semi Uso को लग चुका है Super Kick Solo Seekawa के थूँ भाई, WWE की SmackDown में The Bloodline की बहुत जादे आज सेगमेंट थी, पहले तो Solo Seekawa और Kevin Owens का मेनिमेंट में मैच होना था, और सुरू में ही भाई, हमें The Bloodline के कुछ सेगमेंट दिखा जाते हैं, जो कि SmackDown में हुए है आज, तो भाई, WWE SmackDown सुरू होने से पहले ही, बैक स्टेज हमें यह देखने को मिलता है, कि Solo Seekawa और Jimmy Uso entry कर रहा है, WWE की SmackDown के एरी नाम है, और भाई, महाँ पे Jay Uso पीछे आते हैं, और Femi Gen बगल से निकलते हैं, जे उसो देके सौक हो जाते हैं, Femi Uso को बोलते हैं, तुम्हें रोमन ने मना किय है, तो जाओ यहां से, फिर उसके बाद से एक गले मिलके निकल जाते हैं, फिर भाई, मेन इवेंट में इस SmackDown के, Kevin Ovens बैसे Solo Seekawa का मैच होता है, जिसमें मैच में भाई, Destruction नी, Destruction थे, इसमें हर एक चीज थे भाई, Storyline के इसाब से The Bloodline का Storyline ने एक नमबर पे चल लाया है, इस SmackDown में भाई, Solo Seekawa ने तो तबाही ही मचा दी थी, Kevin Ovens की तूर पूरी तरह से हालत खराब कर दिया भाई, यह दोनों ही Superstar हार मानने का नाम ही नहीं ले रहते हैं, Kevin Ovens भी भाई, बहुत ही aggressive दिख रहते हैं, और पूरी तरह से तोड़ने के mood में आयते हैं, कि Solo Seekawa को injury कर देखने को मिलता है, जब Kevin Ovens लगा देते हैं, और पिन करते हैं, तब ही Semi Gen Solo Seekawa को खिश लेते हैं, बाहर और भाई, उसके बाद से Kevin Ovens गुस्ते से फूट जाते हैं, लेकिन Solo Seekawa को Superkick लगाने जाते हैं, लेकिन Semi Gen को लग जाता है, और Sammy Gen नीचे पढ़ जाते हैं, और फि से अटैक भी किया, लेकिन देखने वाली बात ये थी, कि Kevin Ovens ने Semi Gen को एक भी बार टच नहीं किया, भाई, उनके सामने Semi Gen पढ़े हुए हैं, खड़े होके जाहां भी रहे हैं, लेकिन Kevin Ovens के हाथ में Semi Gen को नहीं मारा, भाई, ये स्टोरी लाइन बहुत ही तगड़ी होती